हेलो गाइस, स्वागत है आपका Marvel Future Revolution की एक और वीडियो में। तो दो कमेंट आए मुझे कंपेनियंस के बारे में, ठीक है, कि companion पे वीडियो बनाओ। अब सही बताऊँ तो मेरे पास तो खुद के पास ही companion नहीं है। आप देख सकते हैं मेरे पास three five star special companion है और एक फोर स्टार स्पेशल companion है। तो मेरे पास सिक्स स्टार companion तक नहीं है। मतलब हाँ, एक companion है सिक्स स्टार, पर वो नॉर्मल companion है, ना कि स्पेशल। मैं सिंपल सी बात यही कहूँगा, companion की वीडियो के अंदर छोटा मोटा यही है कि सबसे नॉर्मल जो करेक्टर्स होते हैं, जो नॉर्मल companion है, वो सिक्स स्टार भी उतने अच्छे नहीं होंगे जितने स्पेशल का फोर स्टार होगा। ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। दूसरी बात, कंपेनियंस के शार्ट्स को यूज़ करके स्पेशल companion के शार्ट्स ना बनाए, बहुत ही बेकार डील है वो। ठीक है, इससे अच्छा यही है कि इवेंट्स आने दें, लॉगिन इवेंट्स आने दें, ये सब आने दें जिसके अंदर आपको स्पेशल companion डायरेक्ट मिल जाता है, वही best रहेगा। क्योंकि पहले तो आपको इन नॉर्मल companion से स्पेशल companion बनाने के लिए बहुत ज़्यादा शार्ट्स देने पड़ते हैं, शायद दस दस का एक मिलता है, जो कि बिल्कुल भी वायबल नहीं है। उससे अच्छा है कि आप वन स्टार को ही सिक्स स्टार करें, आप कलेक्शंस पूरा करो, ये सारे काम करें, ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है गाइस, तो ये तो ख़त्म होता है इसके बारे में, कंपेनियंस की थोड़ी समरी के बारे में। इसके बाद मुझसे पूछा गया है कि what is the best companion, best companion क्या है। तो मैं पहले ही बोलूँगा कोई सा भी best companion नहीं है, सब अपने अपने game mode के लिए best हैं। स्टिल अगर आप न्यू हैं game में तो आपके लिए सबसे best companion एक हल्क ही होगा, क्योंकि हल्क सब जगह यूज़ आ जाएगा। सबसे ज़्यादा ऑलराउंडर हल्क है, या फिर उसके अलावा आप ऑलराउंडर किसको, बाकी सब, हाँ सबसे ज़्यादा ऑलराउंडर हल्क को ही माना जाएगा। तो ऐसा क्यों? तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मेरे ही companion से स्टार्ट करते हैं, मेरे companion से नहीं, सबसे पहले game mode के हिसाब से स्टार्ट करते हैं। game mode के हिसाब से बात नहीं करते, ऐसे ही स्टार्ट करते हैं सिंपली। सबसे पहले बात आती है, ठीक है, मेरे आ, ये माइटी थॉर जैन फोस्टर की। तो जैन फोस्टर अच्छी वो है companion मेनली पीवीई के लिए, ठीक है, क्योंकि ये जो करंट की वेव्स ही छोड़ती है वो रिफ्लेक्ट होती है टारगेट्स के अंदर, ये बात ध्यान रखना। तो इसलिए पीवीई के लिए बहुत अच्छी है। एक बार ये चले, सारे के सारे जो भी छोटे मोटे विलेंस होते हैं सब मर जाते हैं, ठीक है। तो पीवीई के लिए बहुत अच्छी है, ट्रेनिंग ग्राउंड में बहुत काम आती है। उसके अलावा ये ओमेगा वार्म के लिए भी अच्छी है, या फिर अलायंस ओमेगा वार के लिए, क्योंकि इसका एक जो करंट की वेव जाएगी वो बाकी सारे हीरोज़ के बीच में भी रिफ्लेक्ट होगी। और ध्यान रखना, इसकी अकेली की ऐसी मतलब पावर है इसके पास कि जो रिफ्लेक्टेड बीम्स होती हैं वो ज़्यादा डैमेज करती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं damage amplified each time it spreads, ठीक है ना। मतलब आपने एक कैरेक्टर को मारा, फिर उससे रिफ्लेक्ट होकर किसी दूसरे पे गई तो उस पर डैमेज बढ़ जाएगा, फिर तीसरे पे गई तो और डैमेज बढ़ जाएगा। ज़्यादा पे रिफ्लेक्ट नहीं होती है, मैं जहाँ तक देखा चार पे हो पाती है शायद। यहाँ पे लिखना चाहिए कि maximum four times it can be reflected, ठीक है ना, पर इन्होंने लिखना नहीं है, फोर टाइम्स या थ्री टाइम्स ही रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा, तब जाके चार लोगों को मारेगी। तो वो ये जो भी लिखना चाहे लिख सकते हैं, पर मैं बता रहा हूँ ओमेगा वार, अलायंस ओमेगा वार, और इसके लिए best है पीवीई के लिए, ठीक है। उसके अलावा मेरा सबसे ज़्यादा फाइव स्टार का यही सबसे वही है, तो मुझे तो यही पसंद है। दूसरा है मेरे पास ग्रूट, स्पेशल companion की बात करूंगा। ग्रूट इतना अच्छा नहीं है, बस आपको शील्ड देता है हेल्थ की और कुछ भी नहीं। मैग्नेटो इतना अच्छा नहीं है, एनिमीज को गार्ड ब्रेक करता है और कुछ भी नहीं।
वॉर मशीन कह सकते हैं अच्छा है क्योंकि इसे बहुत लोग यूज़ किया करते थे। सबसे ज़्यादा लोगों को वॉर मशीन ही मिला था फोर स्टार के अंदर, तो लोगों ने सबसे पहले स्पेशल companion ऐसे ही किया था। अच्छा डैमेज करता है, एक सर्कुलर एरिया में डैमेज करता है, तो ठीक ठाक डैमेज है, पर कोई रुकता नहीं उस सर्कुलर एरिया में, सब भाग जाते हैं, तो इतना अच्छा है नहीं। सबसे ज़्यादा बेटर अभी तक सिर्फ ये आई है चारों स्पेशल companion में, माइटी थॉर, जेन फॉस्टर और कोई नहीं। फिर आते हैं हम इस पे जिसका नाम है सरसी। सरसी किसके लिए है कि ये पटाखे छोड़ती है और वो पटाखे डिक्रीज करते हैं डिफेंस एनिमीज का, तो ये बहुत अच्छा रहता है उसके लिए, अलायंस raid के लिए, जिसके अंदर बड़े बड़े सुपर विलेंस आते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर आपके पास कोई ऐसा सुपर विलेन है जिसका डिफेंस आपको डाउन करना पड़े, उसके लिए अच्छा है। उसके अलावा ये कैप्टन अमेरिका के खिलाफ भी अच्छा है, लेकिन सिर्फ कैप्टन अमेरिका के लिए आप पूरा companion चेंज करो कोई जरूरत नहीं है। मेनली आप इसे सुपर विलेंस के खिलाफ ही यूज़ करें, और स्पेशली अलायंस raid में। अलायंस raid के अंदर आप अपनी टीम का, अपने अलायंस का हेल्प नहीं कर सकते तो आप सरसी से हेल्प कर सकते हैं डिफेंस डिक्रीज करके, या फिर आप हेल्प कर, हेल्प कर सकते हैं किससे, इससे, जिसका नाम है थीना। क्या करके, अटैक बढ़ा के, जहाँ पे वो एनिमीज का डिफेंस डिक्रीज करती है, ये सबका अटैक इंक्रीज अटैक करती है। तो आप ये दोनों companion अगर रखेंगे तो आपको अलायंस raid में बार बार बुलाया जाएगा, सिर्फ इसलिए ताकि आप या तो एनिमीज का डिफेंस डाउन कर लें या सारी टीम मेंबर्स का अटैक बढ़ा दें, ठीक है। आगे चलते हैं। ये विजन कोई खास चीज़ नहीं है आपका, शायद क्या करती है निर्भर का, हाँ थोड़ा सा अच्छा, energy damage decrease, energy decrease pierce through the ground, हाँ ठीक है, कुछ नहीं खास नहीं है इतना। ये तो स्पेशल companion है ही नहीं, ये तो रेयर companion है। स्पेशल companion और कहाँ गई, ये रही थीना। थीना का मैंने बता दिया अटैक करती है, ठीक है। तो ये दोनों अलायंस raid के लिए best है। उसके अलावा ये ओमेगा वार के लिए भी अच्छी है। अगर आप किसी, आपके पास कोई ऐसा प्लेयर है जिसको बहुत ज़्यादा अटैक चाहिए तो वो अटैक के हिसाब से यूज आ जाएगी, ठीक है ना, तो उसके लिए। लेकिन अलायंस के अंदर ये बिल्कुल काम की नहीं है, क्योंकि इसके जब तक पटाखे फूटते हैं, ये पटाखे गोले से बनाती है, वो फूटते हैं तब जाकर डिफेंस डाउन होता है। वो पटाखे फूटने से पहले लोग भाग जाते हैं ओमेगा वार में, इसलिए ओमेगा वार में भी यूज़ नहीं आएगी, डायमेंशन डुअल में भी यूज़ नहीं आएगी। फिर आता है ये कुछ भी नहीं करता, गार्ड ब्रेक का, गार्ड, गार्ड आपका जो गार्ड ब्रेक होता है उसको, उसका बार को पूरा अप कर देता है। मतलब अगर आपका गार्ड ब्रेक होने वाला होगा तो इसको चला के आप अपना गार्ड बार जो है, गार्ड बार उसे फुल कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं सेटअप बैरियर, गार्ड गॉज, जो गार्ड गॉज होता है उसे फुल कर देता है, कुछ खास नहीं है। ये स्पाइडरमैन डायमेंशन डुअल्स के लिए बहुत अच्छा है। जो भी कंपेन, जो भी बंदा कम डायमेंशन डुअल के अंदर स्पाइडरमैन companion चलाता है ना, आपको भागना ही पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये companion तक आपको वेब कर सकता है। इसमें साफ साफ लिखा है आप ककून फॉर फोर सेकंड, मतलब आप वेब के अंदर जम जाओगे फोर सेकंड के लिए अगर आप मैक्सिमम स्टैक पे पहुंच गए। और मैक्सिमम स्टैक मैंने आपको बताया पाँच स्टैक होते हैं, छठे स्टैक पे आप जम वो हो जाओगे, ककून के अंदर घुस जाओगे। और इसकी स्किल्स कई ज़्यादातर स्किल्स स्टैक करेंगी, तो इसलिए ये स्पाइडरमैन companion के रूप में बहुत बुरा है। बिल्कुल ऐसा लगता है रियल स्पाइडरमैन से ही लड़ रहे हैं, इससे बच के रहना।
ठीक है, स्पेशली डायमेंशन डुअल में और सेकेंडली ओमेगा वार में। पीवीई में कुछ काम का नहीं है, क्योंकि मोस्ट वांटेड, सुपर विलेंस या बॉस टाइप कोई भी वेब के अंदर नहीं कैद होते। छोटे मोटे जो विलेंस होते हैं मॉब्स, वो वेब में कैद हो जाते हैं, तो हाँ वहाँ थोड़ा बहुत काम में आ सकता है, पर उनको वेब में कैद करने की कोई जरूरत नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट ये डायमेंशन डुअल में ही है और कहीं नहीं। आगे चलते हैं, कोई काम की नहीं है कैट बिशप। आगे चलते हैं, वोंग थोड़ा बहुत काम का है डायमेंशन डुअल के अंदर ही। क्यों? क्योंकि ये इम्यूनिटी टू डिबफ देता है। यहाँ पे लिखा है debuff immunity for set duration, तो 2.4 सेकंड के लिए आपको इम्यूनिटी मिलती है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप स्टन हो तो स्टन से हट जाओगे, अगर आप वेब में बंद हो तो वेब से हट जाओगे, ठीक है। तो ये आपको ये, ये कहते हैं डिबफ इम्यूनिटी देता है। अगर आपका डैमेज डिक्रीज कर रखा है, आपका डिफेंस डिक्रीज कर रखा है, वो सब हटा देगा। कहने को ठीक ठाक है पर इतना भी अच्छा नहीं है, क्योंकि ये आसपास के तीन नियर बाय अलायंस को ही और ज़्यादा डिबफ इम्यूनिटी देता है। तो मतलब अगर आप टीम में यूज़ करना चाहो ओमेगा वार में, अलायंस ओमेगा वार में, तो सिर्फ तीन मेंबर ही इससे यूज़ कर पाएंगे, बाकी सारे का क्या। तो इसलिए इतना अच्छा है नहीं है, ठीक ठाक है। थॉर, थॉर काफ़ी लोग यूज़ करते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि इसका डैमेज अच्छा है और साथ ही साथ ये ज़मीन पे आके शॉक डैमेज भी करता है। तो अगर मान लो आपकी साइड में मान लो वो क्या कहते हैं स्टार लॉर्ड और स्टॉर्म, तो वो लोग क्या करते हैं शॉक डैमेज का स्टैक चढ़ाते हैं ना, तो अगर स्टैक चढ़ाने के बाद थॉर अपना अटैक करें तो companion का स्किल डैमेज 45% से बढ़ जाता है शॉक्ड टारगेट पे। सोच रहे हो ना, शॉक का स्टैक किसी पे हो और फिर वो शॉक्ड हो रखा हो, उस पर 45% एक्स्ट्रा डैमेज पड़ेगा, यानी कि 800 का 45% और 50% ही मान लो, मतलब 1200% डैमेज हो जाएगा ये। 800 का 50% 400, तो 800 प्लस 400 1200, 1200% उससे ज़्यादा ही होगा क्योंकि 800 नहीं 827 है। पर सिंपल सी बात है, मैंने 50% लिया जबकि ये 45% है, तो 1200 के आसपास है, उससे थोड़ा कम ही माने। तो ये डैमेज अच्छा करता है stacked shock damage, shock target पे, यानी जिनको शॉक कर रखा हो या तो हमारे स्टार लॉर्ड ने या फिर हमारी स्टॉर्म ने, तो बहुत अच्छा डैमेज करेगा। इसलिए इस लोगों को बहुत यूज़ करते हैं, ज़्यादातर वही लोग यूज़ करते हैं जिनके पास स्टॉर्म है, ठीक है ना। स्टॉर्म है तो उनको पता है वो शॉक डैमेज कर लेंगे, या फिर जिनके पास स्टार लॉर्ड है तो स्टार लॉर्ड सारी स्किल शॉक वाली रखेगा, उस पर स्टैक चलाएगा शॉक की और फिर companion चला के उसे अच्छा खासा डैमेज करेगा। तो ये इस तरीके से काम करता है। ये डायमेंशन डुअल ओमेगा वार दोनों में काम आता है। आगे चलते हैं ghost ghost rider. Ghost rider to be honest कोई यूज़ करते हुए मैंने आज तक नहीं देखा है, इसलिए मुझे नहीं पता अच्छा है कि बेकार है। उसके बाद यूज़ करते हैं हमारा बैरन मोर्डो। ये मैजिक टाइप के लिए अच्छा है, यानी कि डॉक्टर strange, मैजिक और स्कारलेट विच, इन तीनों के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि उनका अटैक, अल्टीमेट गॉड रिकवरी और ये कूल डाउन डिक्रीज के अलावा उन डैमेज भी करता है एनिमीज को 846% का, जबकि मतलब आते ही डैमेज करेगा, आते ही सबसे खतरनाक सी बीम चलाएगा और फिर डैमेज करता रहेगा धीरे धीरे। कुछ टाइम तक ये रहता है बैटल फील्ड में, ये आते ही चला नहीं जाता। कई कई कंपेनियंस ऐसे जो आके रहते हैं, जैसे स्पाइडरमैन है, जबकि वॉर मशीन चला जाता है, थीना भी चली जाती है, माइटी थोर भी चली जाती है, थॉर शायद रुकता है या चला जाता है पता नहीं है। तो मैंने ऐसे कुछ लोगों को यूज़ करते हुए देखा है, हाँ ऐसे यूज़ करते हैं लोग, और स्पेशली वो यूज़ करते हैं जिनके पास है डॉक्टर strange, मैजिक और स्कारलेट विच। ज़्यादातर मैंने स्कारलेट विच वालों को यूज़ करते हुए देखा है। आगे चलते हैं, अगला companion ये Wong. Wong to be honest सिर्फ डायमेंशन डुअल के अंदर थोड़ा काम का है, ज़्यादा काम का नहीं है। डायमेंशन डुअल का अगर कोई मतलब खतरनाक है तो वो स्पाइडरमैन ही है और एक और बंदा आ रहा है वो और है। ये ठीक ठाक है, क्यों? क्योंकि ये आते ही ज़मीन पे गिरता है तो स्टन करता है और डैमेज भी करता है। तो चांसेस हैं कि आपका एनिमी अगर स्टन हो जाए तो स्टन हो जाने के बाद या तो उसे डिबफ इम्यूनिटी चलानी पड़ेगी फटाफट से, जो स्टन में नहीं चला सकता तो या तो पहले ही चला के रखे या ऐसा कोई companion यूज़ करे जो आपको डिबफ इम्यूनिटी दे, ठीक है ना। अगर वो दोनों काम नहीं कर पाता है तो स्टन में आप उसे आराम से मार सकते हो, या फिर उसे एस्केप स्किल यूज़ करनी पड़ेगी स्टन से बचने के लिए। और एस्केप स्किल यूज़ करने का मतलब उसके दो डोज गए, एक डोज और यूज़ करेगा उसके बाद वो वनरेबल है, उसे पेल को पेलो, बिल्कुल पेलो, पर पकड़ पकड़ के पेलो। तो ये इस गिलगमेश की खास बात है, पर स्टिल नहीं पसंद है। मैंने इसको एक या दो बंदों को यूज़ करते हुए देखा है। अब डायमेंशन डुअल का सबसे खतरनाक बंदा और ओमेगा वार का भी, हर कोई इसे यूज़ करता है, और ये है हल्क। और क्यों करते हैं इसे यूज़? सिर्फ इसकी एक स्किल की वजह से। Provokes for three second when the skill lands. ये प्रवोक करता है तीन सेकंड के लिए। और इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इसका प्रवोक की मतलब चांसेस ही हंड्रेड परसेंट है भाई, कभी इसके प्रवोक से कोई बचा ही नहीं है। वो जैसे ही ये प्रवोक चलाता है प्रवोक होता ही होता है बंदा, आप बच ही नहीं सकते। पता नहीं कैसा प्रवोक दिया ऐसे, मतलब आपके पास कितना ही स्टेटस इफेक्ट रेजिस्टेंस हो, कुछ भी हो, आपके पास अगर डिबफ इम्यूनिटी नहीं है तो आप प्रवोक होगे। सिर्फ डिबफ इम्यूनिटी इसके प्रवोक से बचाती है। इसका प्रवोक बहुत पावरफुल दिया गया है game के अंदर कि अगर ये प्रवोक चलाया और आप उस सर्कल में हुए जिस सर्कल में इसका प्रवोक चलता है, छोटा सा एक सर्कल बनता है उसमें चलता है, तो आप प्रवोक होगे। और डायमेंशन डुअल्स के अंदर जैसे ये चलता है इससे दूर भागना पड़ता है, तब तक वो आराम से आपको मारता है क्योंकि आपको भागना पड़ता है। और ओमेगा वार में भी सेम सीन है, या तो आप भागो या फिर प्रवोक होके मर जाओ। इसलिए हल्क ही सबसे best companion है मेरी नज़र में। पर ये ही प्रॉब्लम भी है इसकी। होता क्या है कि क्योंकि हल्क बहुत ही ज़्यादा क्लीशे है कि इसे प्रवोक करके उसे मार दो, आपने कोई स्किल यूज़ नहीं करी, आपने कुछ मतलब सही टाइम पे डॉज यूज़ करना कि आप समझ पाए सामने वाला प्लेयर क्या करने वाला है, उसके हिसाब से आप डॉज यूज़ करो। डॉज का मतलब ये वाला इनविंसिबिलिटी वाला डॉज, ठीक है ना, सही तरह से घूमना फिरना, वो क्या स्किल चलाएगा क्या करेगा, वो उसमें स्किल लगती है, इसमें कोई स्किल नहीं लगती। इसलिए ज़्यादातर जो भी हाई फाई प्लेयर्स है वही कहते हैं हाँ हल्क यूज़ कर रहा होगा, टिपिकल टिपिकल प्लेयर टाइप वो बोलते हैं। इसका मतलब ये है कि तुम थोड़े नूब हो, तुम अच्छे कंपेनियंस यूज़ करना नहीं जानते, इसलिए तुम हल्क यूज़ करते हो। तो जहाँ पे ये बहुत अच्छा companion है न्यू स्टार्टर्स के लिए, बिगिनर्स के लिए, न्यूबीज़ के लिए, वहीं पे ये जब आप game में बहुत एंड में पहुंच जाओगे तो हो सकता है कि कुछ लोग आपको इसके लिए क्रिटिसाइज़ भी करें, तो अभी भी हल्क यूज़ कर रहा है इस तरीके से। पर देखो game का पार्ट है, आप यूज़ करना चाहे करो, आपके ऊपर है, नहीं करना चाहो मत करो। हाँ अगर आपको कोई क्रिटिसाइज़ करे तो उससे बहस मत करो, सिंपल सी बात है, उसे बोल दो हाँ भाई हल्क यूज़ करता हूँ, मेरे को game को ईजी mode में खेलना पसंद है, हल्क से मैं आराम से लोगों को मार लेता हूँ, बस इतना सा कह देना है, खत्म बात।
ठीक है। और अगर आप प्रवोक हो जाते हो तो ठीक है, फिर लड़ लेना दोनों डायमेंशन डुअल्स के अंदर। आज तो वैसे भी आजकल तो डायमेंशन डुअल फ्रेंडली भी हो सकता है। मून नाइट किसी को यूज़ करते हुए नहीं देखा, अमेरिका शावेज किसी को यूज़ करते हुए नहीं देखा, लोकी किसी को यूज़ करते हुए नहीं देखा, वेलकरी किसी को यूज़ करते हुए नहीं देखा, योंडू किसी को यूज़ करते हुए नहीं देखा।
और अब आते हैं हमारे इकारिस पे। इकारिस भी one of the best companion है। क्यों? क्योंकि इसका अगर आप देखोगे डैमेज तो ये कितना खतरनाक डैमेज करता है, सिर्फ एक टारगेट को करता है। अकेला companion है जिसका डैमेज वन थाउजेंड परसेंट पे जाता है, मतलब ये थॉर के आसपास है। अगर थॉर किसके साथ डैमेज करे, जब बंदे के फिर शॉक स्टैक्स पूरे पाँच हो जाए उसके बाद डैमेज करे तो, जब पूरा जो एनिमी है उस पर अगर शॉक स्टैक्स पूरे मैक्सिमम हो जाएंगे उसके बाद अगर थॉर डैमेज करता है तो वो ग्यारह सौ बारह सौ जाता है। इसका बिना कोई स्टैक स्टैक के ही वो है ग्यारह सौ के आसपास है। तो सोच सकते हो कि ये कितना खतरनाक है। डायमेंशन डोल में बहुत गंदा डैमेज करता है, ऐसा लगता है कि पूरी की पूरी एक स्किल चली है आपके ऊपर। इसकी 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 स्किल से बचने का मतलब है आपका एक डॉज यूज़ होगा ही होगा, क्योंकि एक तो ये सब पे नहीं चलाता है, सिर्फ एक पे चलाता है और चलाता ही रहता है भाई। इतनी तो रेंज है इसकी, आप पे चलेगा, आप चाहे कितने ही दूर भाग जाओ, आप पे ये बीम चलती रहेगी, आंखों से बीम छोड़ता है आपके ऊपर। और बीम की इतनी खतरनाक रेंज है, आपको डैमेज होता ही होता है। इसलिए जब भी ये companion चले और ये आपको टारगेट करे तो आपको डॉज ही यूज़ करना है। डॉज का मतलब है यहाँ की इनविंसिबिलिटी वो ही यूज़ करनी है, उसके अलावा आप इससे नहीं बच सकते हैं। और ऑफकोर्स सी बात है, आप चाहे कितना ही दूर भाग लें ये आपको तब भी डैमेज करेगा। और साथ ही साथ डैमेज इतना खतरनाक होता है कि ऐसा लगता है कि आपकी, आपके ऊपर किसी एक प्लेयर की स्किल चली है, इतना खतरनाक डैमेज होता है। तो ये था इकरस के बारे में। उसके बाद फिर आता है डेयर डेविल, किसी को यूज़ करते हुए नहीं देखा, लेकिन जो भी यूज़ करते हैं वो सिर्फ इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ये डिसेबल कर देता है डॉज को। तो कई बार इसको जिन्होंने भी यूज़ किया उन्होंने सिर्फ इसलिए यूज़ किया है डायमेंशन डुअल में ताकि ये डिसेबल डॉज हो जाए, पर जितने कम टाइम के लिए डॉज डिसेबल होता है इतना फ़ायदा आप यूज़ नहीं कर पाते, ले नहीं पाते। और फिर है पनिशर, कभी किसी को यूज़ करते नहीं देखा। तो मेरे हिसाब से best companion जो है वो डिपेंड करता है। सबसे अच्छा मैं हल्क को मानूंगा, सिर्फ इसलिए क्योंकि बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा वो है, प्रवोक करके आराम से आप game को शुरुआत में जीत सकते हो ताकि आप डीमोटिवेट ना हो और आप game में आपका इंटरेस्ट बना रहे, ठीक है। उसके बाद सेकंड पे मैं कहूँगा ये हमारा स्पाइडरमैन, जो कि वेब में डाल देता है। अच्छी बात है, इससे भी लोग डरते हैं, इन दोनों से लोग डरते हैं, इससे और इससे, इन दोनों से लोग डरते हैं, इसके प्रवोक की वजह से और इसके वेब में डालने की वजह से। दोनों ही डायमेंशन डुअल और ओमेगा वार के बहुत ही पावरफुल कंपेनियंस हैं। ये दोनों कंपेनियंस आपको ओमेगा वार और डायमेंशन डुअल में मिलते ही मिलते हैं, हर दूसरा कैरेक्टर से यूज़ करता है दूसरा प्लेयर। फिर तीसरा आता है मेरे हिसाब से इकरिस, जिसका डैमेज इतना ज़्यादा है कि उस हिसाब से इसको लोग यूज़ करते हैं, पर इससे लोग डरते नहीं है क्योंकि जैसे इकरिस की बीम आपके ऊपर पड़ती है लोग अपना इनविंसिबिलिटी, अपना डॉज चला देते हैं कोने वाला, इसलिए वो इकरिस के पूरे डैमेज से बच जाते हैं। तो यही सबसे प्रॉब्लम है इकरिस की कि इकरिस के स्किल अगर आप चले तो आप डॉज चला के उसकी इकरिस से पूरा का पूरा बच सकते हैं।
और वही सारे के सारे लोग करते हैं। वो तो किस्मत ही ख़राब हो कि आपका डॉज या तो डिसेबल कर दिया हो किसी ने, किसी और ने, या फिर आपका डॉज हो ही ना। तो इसलिए आपको इकरिस कम दिखेगा, पर तब भी ओमेगा वार और डायमेंशन डुअल में ये आपको दिख जाएगा। ठीक है, तो यही थे मेरे हिसाब से तीन best companions, हल्क, स्पाइडरमैन और इकरिस। उसके अलावा माइटी थोर बुरी नहीं है, अच्छे, अच्छी मानी जाएगी। ठीक है, वार मशीन अच्छा माना जाएगा, और थीना और ये आ, सरसी टीम मेंबर्स के लिए अच्छी मानी जाएगी, और ये वोंग ठीक ठाक ही माना जाएगा, मैं तो अच्छा नहीं मानूंगा इसको। और ये, ये अपने स्पेशल उसके लिए अच्छा माना जाएगा, डॉक्टर strange मैजिक और स्कारलेट विच वाले कैरेक्टर्स के लिए अच्छा माना जाएगा। तो यही मैंने सारी आपको कंपेनियंस के बारे में बता दिया। आ, देखो जो भी मैंने बताया वो मैंने खुद एक्सपेरिमेंट नहीं किया है, जिस हिसाब से मुझे एक्सपीरियंस मिला है, जिस हिसाब से मुझे लोगों के द्वारा जो कंपेनियंस मिले उसके हिसाब से मैंने बताया। तो कोट मत करना कि ये बिल्कुल सब करेक्ट ही है, हो सकता है अलग अलग भी हो, हो सकता है ज़्यादा इससे भी अच्छा companion हो। अब मुझसे तीसरा क्वेश्चन पूछा गया कि न्यू companion कब आएगा, कोई आइडिया नहीं है। game के, game पे काम करने वाले जो भी वो थे टीम मेंबर्स या एम्प्लॉयज़ या जो भी लोग थे, उनको बहुत हद तक निकाल के किसी और game में शिफ्ट कर दिया गया, क्योंकि ये game उतना पैसे नहीं कमा रहा है जितना इस पर वर्क किया गया था, जितना इसके बारे में सोचा गया था, जितना इसकी हाइप बनी थी। इसलिए टीम मेंबर्स को निकाल के कहीं और सेट कर दिया गया ताकि उन लोगों की नौकरी भी ना जाए और इस game पे ज़्यादा ध्यान अब नहीं दिया जा रहा है। इसलिए न्यू companion नहीं पता कब आएगा, पर क्योंकि क्रिसमस आ रहा है, न्यू ईयर आ रहा है, इसलिए इवेंट्स तो आएंगे। इवेंट्स के साथ एक छोटा मोटा अपडेट आ जाए जिसमें न्यू companion आ जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। उसके अलावा मैंने फॉर्म पढ़ा नहीं है तो मुझे पता नहीं है कि उसमें कुछ न्यू companion के बारे में दिया है कि नहीं दिया है। ठीक है, तो यही है कंपेनियंस के बारे में मैंने दूसरों के एक्सपीरियंस से बताया, जो मैंने फील किया है वो बताया। इस पर कोई भी इस पर एकदम पत्थर की लकीर ना माने। तो ठीक है, फिर आज की वीडियो में इतना ही, चलता हूँ। Thank you, bye bye.